Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 1st of October 2021. तो गाइस आज है तारीख 1 October 2021 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है बेल्जियम को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना। फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन लेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर प्रीलिम्स में पूछा गया है। तो 1997 के प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया था, आपको मालूम होगा हम लोग डेली बेसिस पर एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन ले रहे हैं। हमने 1996 के हिस्ट्री के क्वेश्चन को कवर करा। अब यहाँ पर 1997 में जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ये बोलता है, which one of the following scripts of ancient India was written from right to left. देखो एंशिएंट इंडिया के टाइम पर बहुत सारी स्क्रिप्ट्स के बारे में चर्चा हुई है। बताना यह है कि ऐसी कौन सी स्क्रिप्ट है जो कि राइट साइड से लेफ्ट साइड में लिखी गई है। और यहाँ पर चार स्क्रिप्ट के नेम आपको दे रखे हैं, ब्राह्मी, नंदनगरी, उसके बाद शरदा और खरोष्टी। तो इसका सही आंसर आप लोग को सर्च करना है, फिर नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। बाय the way इसका राइट आंसर मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ यहाँ पर और टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा चुका हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या करना है, आपको बेसिकली सीखना है और इसके बारे में सर्च करके राइट आंसर देना है नीचे कॉमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ आज क्या टारगेट रखने वाले हो, क्या क्या पढ़ना है उसको कॉमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलना। टारगेट रखने के बाद और रात तक कोशिश ये करना कि मैं उसको अचीव कर पाऊँ हर हाल में। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। आर्टिकल एग्जाम के लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ टर्म है जो कि हमारे जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। अभी क्या हुआ है, वेस्ट बंगाल के अंदर यहाँ पे बात हो रही है भवानीपुर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में। तो भवानीपुर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी जो वेस्ट बंगाल के अंदर है वहाँ पर थर्सडे में बाईपोल हुआ। अब बाईपोल यानी कि बाई इलेक्शन हुआ, उसके बारे में चर्चा की गई है। आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन एक टर्म है बाई इलेक्शन या फिर बाईपोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है अपने आप में। एग्जैक्टली क्या होता है बाई इलेक्शन में आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर करता हूँ। देखो होता क्या है, जो भी हमारी असेंबलीज हैं या फिर आप कह सकते हो कि जो हमारे लोकसभा है, वहाँ पर आपको एम पीज़ देखने को मिलते हैं और एम एल एज़ देखने को मिलते हैं। अब जो ये एम पीज़ होते हैं, जो एम एल एज़ होते हैं, इनका टर्म कितने साल का होता है, पाँच साल का इनका टर्म होता है, ठीक है, आपको मालूम होगा। अब यहाँ पर क्या है, जब ये पाँच साल का टर्म होता है, जब ये सर्व करते हैं इस टर्म को, तो उस बीच में वैकेंसीज खाली हो जाती हैं। अब उन वैकेंसीज को फिलअप करने के लिए जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होता है वो यहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट करवाता है, जिसको हम लोग बाई इलेक्शन बोलते हैं। तो इन वैकेंसीज को भरने के लिए जो इलेक्शन होते हैं उनको हम लोग बाई इलेक्शन या फिर बाई पोल बोलते हैं, ये आप लोग को ध्यान देना है। साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हमारे देश भर में जितने भी इलेक्शंस होते हैं उनको ये कंडक्ट करवाता है। ओके, अब यहाँ पर आपको समझना ये होगा कि देखो यहाँ पर पाँच साल तक चलो इनको चुना गया तो पाँच साल तक इनका पूरा टेन्योर था, लेकिन बीच में वैकेंसीज खाली हो गई, मतलब बीच में जगह खाली हो गई। इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? देखो बहुत सारे कारण हो सकते हैं। सबसे पहला, यहाँ पर किसी एमपी या एमएलए की सडन डेथ हो जाए, वो एक कारण हो सकता है। दूसरा कारण यहाँ पे हो सकता है किसी ने रिजाइन कर दिया हो, ठीक है। तीसरा एक कारण यह हो सकता है कि इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया हो। ऐसे और भी कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से वैकेंसीज खाली होती हैं और उसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, ये बाई पोल या फिर बाई इलेक्शन देखने को मिलता है। ओके, तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में आपको थोड़ा सा एक आइडिया ज़रूर रखना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पर इंडिया और चाइना के बारे में बात हो रही है। जब इंडिया और चाइना को लेकर या फिर इंडिया के साथ किसी दूसरे कंट्री को लेकर चर्चा हो रही है, उनके रिलेशंस के बारे में चर्चा हो रही है, तो definitely article GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात हो रही है एलएसी पर हमने बहुत सारे इंसिडेंट्स देखे हैं। अगर हम बात करें पिछले एक साल के अंदर तो एलएसी के बारे में हमने बहुत कुछ डिस्कशन किया है। एलएसी मतलब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो यहाँ पर आप कह सकते हो जो हमारे आर्मी स्टाफ जनरल हैं मनोज नरवणे साहब, इनका कहना यह है कि एलएसी पर इंसिडेंट्स चलते रहेंगे जब तक आप कोई एक पैक्ट साइन नहीं कर लेते हो, ठीक है। आपको एक फाइनल पैक्ट साइन करना पड़ेगा चाइना के साथ, उसके बाद ही यहाँ पर ये एलएसी के ऊपर ये इंसिडेंट्स रुक सकते हैं, ऐसा इनका एक स्टेटमेंट देखने को मिला। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे अकॉर्डिंग टू हिम, इन्होंने इनके अकॉर्डिंग यहाँ पर बोला गया कि देखो इंसिडेंट्स लगातार चलते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक सोल्यूशन लेकर ना चलना पड़ेगा, एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन वो हो सकता है एक बाउंड्री एग्रीमेंट, वो आप एग्रीमेंट कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर काफ़ी हद तक पीस मेंटेन हो सकता है। इसको लेकर एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिला है, मतलब कुछ ज़्यादा एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जब भी स्टेटमेंट वगैरह होता है तो कोई भी स्टेटमेंट पे आपको ज़्यादा जोर नहीं देना है, ठीक है। स्टेटमेंट्स जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, अब हम लोग एलएसी के बारे में एक दो बातें और जान लेते हैं जो कि हमारे एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, प्लस न्यूज़ बहुत ज़्यादा इशू में देखने को मिलती है। तो फिर जो एलएसी बेसिकली एक डिमार्केशन लाइन है जो कि दो टेरिटरीज को आपको सेपरेट करता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर आपको ये एलएसी वाला पॉइंट देखने को मिलेगा और एलएसी से इधर अक्साई चीन वाला एरिया है, इधर आपको लद्दाख वाला रीजन देखने को मिलेगा। अक्साई चीन वाला एरिया के ऊपर आज के टाइम पर चाइना का पूरी तरह से आपको कब्जा देखने को मिलेगा और इसी वाले एलएसी वाले एरिया पर बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट होते हैं। आपको मालूम होगा पिछले एक साल के अंदर बहुत ज़्यादा विवाद रहा है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। गालवान वैली इंसिडेंट हमने देखा था, वो गालवान वैली यहाँ पर वो एग्जैक्टली ये वाला एरिया है।
उसके बाद अभी भी यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जो गोगरा और हॉट स्प्रिंग वाला एरिया है वहाँ पर हम लोग पीस को मेंटेन कर सकें, तो ये मेन फोकस रखा जाता है। होता क्या है, हम लोग यहाँ पर डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है, अपनी साइड डेवलपमेंट कर रहे हैं, लेकिन चाइना नहीं चाहता कि हम लोग यहाँ पर अपनी साइड पर डेवलपमेंट करें, ठीक है। तो इसी वजह से दोनों कंट्रीज़ के बीच में काफ़ी हद तक डिस्प्यूट्स उठते रहते हैं। आपको मालूम होगा पेंगोंग सो लेक के बारे में, पेंगोंग सो लेक के बारे में आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। तो ये सारे एरियाज आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे जहाँ जहाँ पर इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट रहते हैं। बाय the way मैं आपको डिस्प्यूटेड एरियाज़ के बारे में बता दूं तो तीन सेक्टर हैं जहां जहां पर इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट रहते हैं। एक है वेस्टर्न सेक्टर, दूसरा है सेंट्रल सेक्टर और तीसरा है ईस्टर्न सेक्टर। वेस्टर्न सेक्टर के अंदर अक्साई चीन वाला एरिया है और सेंट्रल सेक्टर के अंदर यहाँ पर आप देख पाओगे ये वाला एग्जैक्टली आपको एरिया देखने को मिलेगा और वेस्ट ईस्टर्न सेक्टर के अंदर आपको अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया देखने को मिलेगा। ये कुछ एरियाज है जहाँ पर इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में काफ़ी हद तक डिस्प्यूट रहता है, ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोग को ध्यान रखना है, छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है और मैप के थ्रू जो है हम लोग चीज़ों को लंबे समय तक याद रख पाते हैं, वो इस वजह से मैंने आपको ये पिक्चर दिखाया। आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आएंगे नेक्स्ट पेज पर, तो एक आर्टिकल बात करता है मॉन्सून के बारे में, ठीक है। अभी हम लोगों ने देखा कि सितंबर के महीने में भी काफ़ी हद तक हम लोग को बारिश वगैरह देखने को मिली है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अगस्त के महीने में रेन डेफिसिट देखने को मिला, बारिश के अंदर कमी देखने को मिली। होता है बहुत सारे सालों में जब जब हमें सितंबर के महीने में भी रेन देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बोला गया कि मानसून कब तक विड्रॉ होगा, कब तक यहाँ से मानसून निकलेगा, तो मानसून विड्रॉ हो सकता है अगले सप्ताह तक, ये आर्टिकल के अंदर बताया गया। उसके बाद यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं कि कितनी कितनी रेनफॉल हुई है, कितने सेंटीमीटर कितनी रेनफॉल हुई है, तो उसको नहीं पढ़ना है क्योंकि ये एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, तो आप लोग इसको छोड़ सकते हो, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान देना है। फिलहाल एक हेडिंग है, हेडिंग वाइज आप इसको पढ़ के हटा सकते हो क्योंकि यहाँ पर टाइम वेस्ट करना बेकार है। उसका एक आर्टिकल देखने को मिलेगा और जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा है कि देखो आर्टिकल पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इंपॉर्टेंट देखो चीज़ें क्या हैं, ठीक है। हेडिंग से आप लोग काफ़ी हद तक रिलेट कर सकते हो चीज़ों को, तो ज़्यादा बेटर है। जैसे कि यहाँ पर आप कह सकते हो ऑस्ट्रेलियन जो प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन, इनका एक स्टेटमेंट आया, इन्होंने यहाँ पर वापस स्टेटमेंट दिया है कि China can join Quad initiative. अब यहाँ पर देखो इस स्टेटमेंट के ऊपर ज़्यादा जोर देना नहीं होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जब कुछ ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है तो आप लोग को छोटी मोटी चीज़ें यहाँ पर देखनी होती है। और पहली बात यहाँ पर हमेशा याद रखना है, जैसे political leaders, ministers, official ministers ये कुछ स्टेटमेंट देते हैं, उसके ऊपर ज़्यादा जोर नहीं देना है, एक आइडिया आपको डेफिनेटली उसके बारे में रखना है। तो ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर ने बोला कि देखो चाइना क्वाड इनिशिएटिव को ज्वाइन कर सकता है। ऐसा क्यों बोला गया? देखो पहला पॉइंट यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर क्या मेंशनड है कि देखो यहाँ पर क्या बोला जाता है, जो क्वाड इनिशिएटिव है, by the way Quad initiative क्या है आपको पूरी तरह से रट गया होगा कि हाँ कितनी कंट्रीज़ है, कौन कौन सी कंट्रीज़ है, कब इसकी शुरुआत हुई थी, क्या इसका मेन मकसद है। रेगुलर बेसिस पर ये न्यूज़ में देखने को मिलेगा। इसके ऊपर एक एडिटोरियल भी आया है आज और वो एडिटोरियल बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी आज आप लोगों को पढ़ना है क्योंकि अभी जो क्वाड की मीटिंग हुई थी उसके बारे में यहाँ पर क्या-क्या डिस्कशन हुआ है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो क्वाड एग्जैक्टली क्या है सबको मालूम है, चार कंट्रीज़ का ग्रुप है। चार कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, वो है इंडिया है, ऑस्ट्रेलिया है, यूएस है और यहाँ पर है जापान। ठीक है, तो ये चार कंट्रीज़ का ग्रुप है। इनका मेन मकसद क्या है, जो इंडियन सॉरी इंडो पैसिफिक वाला रीजन है उसमें सिक्योरिटी और पीस को मेंटेन करने का ये लोग काम करते हैं। तो आप कह सकते हो कि ये क्वाड का कॉन्सेप्ट की शुरुआत जो एक तरीके से जापान के पहले वाले प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो आबे साहब, उनके द्वारा की गई थी। ठीक है, आज के टाइम पर जापान के एक नए प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, उनका नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि कल ही हम लोगों ने डिस्कस किया है। और जो नए प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं वो जापान के हंड्रेड प्राइम मिनिस्टर हैं, ये भी आप लोग को याद रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्वाड के बारे में डिस्कशन कर रहे थे हम लोग कि हाँ चाइना इसको ज्वाइन कर सकता है, ऐसा ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर ने बोला। ऐसा क्यों बोला? क्योंकि देखो काफ़ी हद तक चर्चा होती है जो क्वाड है वो पूरा का पूरा चाइना के खिलाफ है। कभी कभी चाइना एक तरीके से क्वाड को एशियन नेटो भी बोल दिया जाता है कि यहाँ पर चाइना के खिलाफ ही पूरा का पूरा एक ग्रुप काम करता है, तो ऐसा बोला गया। तो यहाँ पर इन चीज़ों को देखते हुए जो स्कॉट मॉरिसन है इन्होंने बोला चाइना भी ज्वाइन कर सकता है क्वाड इनिशिएटिव को, हमारी तो और ज़्यादा अच्छा होगा कि चाइना भी हमारी चारों कंट्री के साथ मिलने के बाद क्या करे, इंडो और पैसिफिक वाला जो रीजन है वहाँ पर पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करे। तो इसमें तो बहुत अच्छी बात है अगर चाइना भी इसके अंदर शामिल हो जाएगा। तो यहाँ पर एक छोटा सा ये स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। ठीक है, क्वाड बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वाड के बारे में मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें बता दी हैं। यहाँ पर काफ़ी बार मैंने बताया, ये सारे नोट्स वगैरह आपको मैंने पहले ही सेंड कर दिए हैं। क्वाड को एशियन और मिनी नेटो भी बोला जाता है। चाइना को टैकल करने के लिए लेकर आया गया, इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर सिक्योरिटी और पीस को मेंटेन करने के लिए लाया गया। शिंजो एबे साहब के द्वारा यहाँ पर एक क्वाड का कॉन्सेप्ट रखा गया था। क्वाड कंट्रीज़ के बीच में एक अभ्यास होता है, वो होता है मालाबार एक्सरसाइज। आपको मालूम होगा साल 2020 के अंदर चारों कंट्रीज़ ने इस मालाबार एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेट करा था। ये छोटी छोटी चीज़ें जो कि आप लोग आइडिया रख सकते हो। उसका एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। अगेन यहाँ पर स्टेटमेंट के बारे में चर्चा हो रही है। जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, इन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है कि हैंडलिंग चाइना आप बायलैटरल इशू, मतलब चाइना को हैंडल करना ये हम दोनों कंट्रीज़ के बीच का एक बायलैटरल इशू है। अब ये क्यों बोला गया? देखो यहाँ पर हुआ क्या था, एक यूएस एम्बेसडर हैं टुवर्ड्स इंडिया जिनका नाम है फ्रैंक विंसनर। ठीक है, इन्होंने यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा था इसको लेकर, तो इसी का जवाब इनको यहाँ पर मिल चुका है कि चाइना एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो जो भी इशू होते हैं हमारे, वो यहाँ पर चाइना को हैंडल करना एक बायलैटरल इशू है हमारे साथ, ये यहाँ पर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने बोला। दोनों के रिलेशंस एक टाइम पर काफ़ी अच्छे थे, अभी कुछ टाइम से दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस थोड़े से ख़राब हुए हैं, ये भी मेंशन करा गया। देन उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर बोला गया कि आज के टाइम पर चाइना एक आपको देखने को मिलेगा बहुत बड़ा प्लेयर बन चुका है, प्लस इंटरनेशनल इकोनॉमी के अंदर इतना ऊंचा दर्जा यहाँ पर हासिल कर लिया है। साथ ही साथ यहाँ पर ये नेचुरल है कि इनके साथ जो रिलेशनशिप है वो एक तरीके से यूनिक साइड पर देखने को मिलेगा, ये चीज़ें मेंशन करी गई। फिर उसके बाद यहाँ पर इन्होंने क्वाड मेंबर्स का भी नेम लिया है और भी यहाँ पर चीज़ें बताई हैं। तो यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो भी इश्यूज़ होते हैं, जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि चाइना को हैंडल करने की दिक्कत है, वो एक तरीके से एक बायलैटरल इशू है भारत का। ओके, तो ये एक छोटा सा स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। अगेन ये स्टेटमेंट ही है, तो आप लोग को इसके ऊपर ज़्यादा गौर नहीं करना है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, अगेन यहाँ पर इन्होंने भी इसी चीज़ को मेंशन किया है, जो क्वाड ग्रुपिंग है वो चाइना के अगेंस्ट में नहीं है, वही सारी चीज़ें देखने को मिलेगी जो कि अभी हमने डिस्कस किया था।
उसके बाद एक आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक सॉरी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा ये वाला, ठीक है। इसको मैंने हाईलाइट नहीं किया है लेकिन फिर मैं आपको बता देता हूँ। तो नए जो हमारे इंडियन एयरफोर्स चीफ हैं, ठीक है, इन्होंने प्रॉमिस किया है कि जो कैपेबिलिटीज़ है हमारी उसको और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा। तो एयर चीफ मार्शल हैं विवेक राम चौधरी जी, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये पिक्चर है इनका, ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर के साथ बैठकर बातचीत कर रहे हैं इस पिक्चर के अंदर। इन्होंने बोला कि देखो थर्सडे में इनको twenty seventh chief of the air staff बनाया जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर इनको ये पोस्ट मिल चुकी है और पहले यहाँ पर इस पोस्ट पर A C M R K S Bhadauria साहब हुआ करते थे, नाउ अब यहाँ पर उनकी जगह पर ये नए आ चुके हैं। कौन है, कौन बन चुके हैं, अब इनको chief of the air staff बना दिया गया है। प्लस उसके बाद बोला गया कि अब यहाँ पर ये कोशिश करेंगे जो भी हमारी कैपेबिलिटीज़ है उसको थोड़ा सा और बढ़ाया जाए, हम लोग और ज़्यादा एक तरीके से अपने ही उसमें अपनी फील्ड में और ज़्यादा इन्हेंस्ड हो जाएँ, ये मेन फोकस रखा गया है। उसके बाद यहाँ पर चर्चा हो रही है जो नेशनल डिफेंस अकेडमी है, ठीक है, और आप कह सकते हो नेशनल डिफेंस अकेडमी के यहाँ पर आपको सी ए एस देखने को मिलेगा, मतलब चीफ ऑफ एयर स्टाफ देखने को मिलेगा। इसको, इस पोस्ट को कमीशन किया गया था दिसंबर 1982 के अंदर, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। और यहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट रोल होते हैं इन ऑफिसर के। देन उसके बाद यहाँ पर जैसा मैंने बताया कि 29 सितंबर को अनाउंसमेंट हो चुका था कि जो हमारे नेक्स्ट जो एक तरीके से सी एस होने वाले हैं, चीफ ऑफ एयर स्टाफ होने वाले हैं, वो होंगे हमारे चौधरी साहब, ठीक है। यहाँ पर ए सी एम चौधरी यहाँ पर इनका नाम है, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, मतलब ज़्यादा कुछ यहाँ पर भी खास नहीं है। एक आर्टिकल, हाँ ये आता है आर्टिकल इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम के लिए। अभी हम लोगों ने देखा कि पूरा का पूरा जो सितंबर का महीना है उसके अंदर बहुत सारे जजेस को अपॉइंट किया गया है। अब जजेस को अपॉइंट करने के पीछे का जो प्रोसीजर है उसको हम लोग बोलते हैं कॉलेजियम सिस्टम। ये डिस्कस करेंगे सब कुछ, डोंट वरी। अभी हम लोग समझते हैं आर्टिकल के अंदर क्या बोला गया। ये एक तरीके से जो सितंबर का महीना है ये मंथ ऑफ मैराथन के तौर पर बोला गया, ठीक है। यहाँ पर बोला गया कि बहुत सारी जो पेंडिंग वैकेंसीज थी हाई कोर्ट के अंदर, ठीक है, उनको यहाँ पर भरी गई हैं इस कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से। लगभग 16 जुडिशियल ऑफिसर्स, एडवोकेट्स को यहाँ पर एक तरीके से अपॉइंट किया गया। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इन्होंने अपने आप में ही एक इतिहास रच दिया इस कॉलेजियम सिस्टम ने। इन्होंने बोला कि देखो अगस्त के महीने में, फिर उसके बाद कॉलेजियम सिस्टम ने एक अगस्त के महीने में एक इतिहास रचा था, फिर उसके बाद अगेन एक हिस्ट्री स्क्रिप्ट कर दिए। इन्होंने लगभग रिकमेंड करे हैं 68 नेम्स, 68 नाम यहाँ पर रिकमेंड करे गए हैं हाई कोर्ट जजेस के लिए, तो आप लोग ध्यान रख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर एक क्वेश्चन आप लोगों से है, हमारे कंट्री में टोटल कितने हाई कोर्ट्स हैं, नीचे कॉमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना। अब उसके बाद यहाँ पर बोला गया ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ये अब की बार इसने इतना बेहतरीन काम किया है, बहुत तेज़ी से आपस में मीटिंग हुई है, हर हफ्ते यहाँ पर एक मीटिंग होती हुई नजर आई है। उसके बाद यहाँ पर जो जजेस का अपॉइंटमेंट है, जजेस का ट्रांसफ़र है, रीट्रांसफ़र है, इन सब के ऊपर काफ़ी हद तक फोकस रखा गया। उसके बाद यहाँ पे जो लेटेस्ट रिजोल्यूशन है, यहाँ पर इस कॉलेजियम सिस्टम ने बहुत सारा अपॉइंटमेंट किया है जो हाई कोर्ट ऑफ पंजाब है वहाँ पर, उसके बाद हाई कोर्ट ऑफ हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, उड़ीसा हो गया, बॉम्बे हो गया। तो उनतीस सितंबर की बात है, यहाँ पर भी आप कह सकते हो काफ़ी सारे अपॉइंटमेंट्स को सजेस्ट किया है। और पूरा का पूरा जो कॉलेजियम सिस्टम है ये पूरे सितंबर के महीने में एक तरीके से चेयर किया गया जस्टिस यू ललित जी के द्वारा। उसके बाद ए एम खानविलकर थे, उसके बाद डी वाई चंद्रचूड़ थे, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। उसके बाद हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं एन वी रमन साहब, ये भी इसी के अंदर थे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं मतलब कि कॉलेजियम सिस्टम ने अपना काम बहुत बेहतरीन तरीके से किया है। और एग्जैक्टली बात यह है कि कॉलेजियम सिस्टम है क्या, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इस सिस्टम का मेन काम यही होता है, जो भी जजेस हमारे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर, इनको अपॉइंट करना, इनको ट्रांसफ़र करना, इनका काम ये जो भी होता है प्रोसेस, इसको कॉलेजियम सिस्टम करता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कॉलेजियम सिस्टम कैसे इवॉल्व हुआ था। सबसे पहले आप कह सकते हो कि यहाँ पर पहले एक तरीके से अपॉइंट करने के लिए एक ही बंदा रखा गया था, जिसको हम लोग बोलते हैं फर्स्ट जज केस। तो फर्स्ट जज केस 1981 में हम लोग को देखने को मिला। 1981 में क्या बोला गया कि जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, ठीक है, या फिर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे उस समय, वो सिर्फ और सिर्फ रेकमेंड करेंगे जुडिशियल अपॉइंटमेंट को। मतलब एक ही इंसान के ऊपर जिम्मेदारी है, ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ही यहाँ पर कोई भी जुडिशियल अपॉइंटमेंट कर सकते हैं या फिर कोई ट्रांसफ़र है तो उसको रेकमेंड कर सकते हैं। तो 1981 में सिर्फ यहाँ पर एक व्यक्ति के ऊपर ये पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी गई थी। लेकिन उसके बाद 1998, 1981 में काम चला नहीं, 1993 का टाइम आया तो इसके अंदर क्या करा और लोगों को ऐड कर दिया। यहाँ पे आप कह सकते हो अभी तक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो थे ही, लेकिन इसी के साथ यहाँ पर आप क्या कह सकते हो कि दो और सीनियर मोस्ट जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के थे उनको ऐड किया गया। मतलब 1993 के अंदर एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए, प्लस उसके बाद दो सीनियर जजेस हो गए सुप्रीम कोर्ट के, इन तीनों का यहाँ पर एक कॉलेजियम सिस्टम बना दिया। तो एक तरीके से जो एग्जैक्टली कॉलेजियम सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ वो 1993 के अंदर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर तीन लोगों का एक तरीके से सिस्टम बनाया गया। ये तीनों मिलकर क्या करेंगे, यहाँ आपस में डिस्कशन करेंगे, कंसल्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कोई जज होगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर, तो उनको अपॉइंट करने के लिए आप कह सकते हो इनका बहुत बड़ा सजेशन, रिकमेंडेशन रहने वाला है। फिर उसके बाद यहाँ पर अभी भी बात नहीं बनी। 1993 के बाद 1998 का समय आता है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो थर्ड जज केस आया। इसमें क्या किया गया, अभी तक आपको मालूम होगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है इसके अंदर, प्लस दो सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के। अब यहाँ पर क्या करा गया, दो जजेस को और ऐड कर दिया गया, ठीक है, यहाँ पर दो लोगों को और ऐड कर दिया गया। यहाँ पर आप कह सकते हो अब आप दो जजेस को और ऐड कर दिया गया तो टोटल कितने मेंबर हो गए, तो ये टोटल हो गए पाँच मेंबर। तो आज के टाइम पर भी जो ये कॉलेजियम सिस्टम है इसके अंदर टोटल पाँच मेंबर हैं और इसको हेड कौन करते हैं, तो इसको हेड करते हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। इसी प्रकार से आपको ये हाई कोर्ट का कॉलेजियम देखने को मिलेगा। हाई कोर्ट का कॉलेजियम भी यहाँ पर हेड किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, सॉरी चीफ जस्टिस के द्वारा, तो आप यहाँ आप ध्यान रख सकते हो। उसके बाद अब आपका कहना होगा जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है इनका बहुत बड़ा रोल देखने को मिल रहा है बिल्कुल। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी आ रहा होगा, अब ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कैसे अपॉइंट करते हैं, तो यहाँ बिल्कुल यहाँ ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो सीजीआई को अपॉइंट कैसे किया जाता है, तो जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, जो राष्ट्रपति होते हैं, वही हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं, आपको ध्यान रखना है। President of India चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ साथ जो अदर सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनको भी अपॉइंट किया जाता है। अब आप क्या हो गए, कैसे अपॉइंट किया जाता है, तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आज के टाइम पर हमारे सीजीआई कौन है, वो हैं एन वी रमन साहब। अब इनको कैसे अपॉइंट किया गया, सबसे पहला प्रोसीजर क्या हुआ कि जो इनसे पहले वाले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे उनका भी रिकमेंडेशन रहेगा कि हाँ भाई यहाँ पर उन्होंने बोला होगा कि एन वी रमन साहब को बनना चाहिए। दूसरा यहाँ पर देखने को मिलता है कि सीनियरिटी के बेसिस पर कौन सा यहाँ पर जज सीनियर है, एक्सपीरियंस के बेसिस पर सीनियरिटी आपको देखने को मिलेगी, तो काफ़ी सीनियर हैं तो इसी वजह से इनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का पद मिला। उसके बाद यहाँ पर ये सब कुछ गया प्रोसेस प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट ने जो है यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर साइन कर दिया। ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। उसी प्रकार से जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं वो अपॉइंट होते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी देखो एट द लास्ट प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं, लेकिन जो बीच का प्रोसेस होता है यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम का पूरी तरह से वर्क होता है। और हमने देखा कॉलेजियम सिस्टम के अंदर पाँच मेंबर हैं, एक है chief justice of India plus उसके बाद चार अदर आपको ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये लोग मिलकर क्या करते हैं, आपस में कंसल्ट करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो ये लोग एक तरीके से रिकमेंड करेंगे कि हाँ इनको ये एक तरीके से जज बनना चाहिए। तो ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ये पूरा का पूरा एक रिकमेंडेशन देता है लॉ मिनिस्टर को, लॉ मिनिस्टर उस रिकमेंडेशन को फॉरवर्ड करता है प्राइम मिनिस्टर को, और प्राइम मिनिस्टर एडवाइस देते हैं प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट एट द लास्ट में साइन करते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर एज अ जज कोई भी अपॉइंट होता है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। उसी प्रकार से यहाँ पर जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं इनको भी अपॉइंट किया जाता है। Chief justice of high court को अपॉइंट किया जाता है, कुछ पॉलिसीज़ वगैरह हैं चीफ जस्टिस के लिए, उसके रिगार्डिंग आप कह सकते हो यहाँ पर भी कॉलेजियम सिस्टम जो है ये वर्क करेगा। जो हाई कोर्ट के जजेस हैं बेसिकली इनको रिकमेंड किया जाता है कॉलेजियम सिस्टम के थ्रू। कॉलेजियम सिस्टम के अंदर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो आपको देखने को मिलेंगे, और भी सीनियर जजेस देखने को मिलेंगे, उनके थ्रू हाई कोर्ट के जजेस को भी अपॉइंट किया जाता है। ठीक है, अभी आप लोगों से मैंने क्वेश्चन पूछा था कि कितने टोटल हाई कोर्ट्स हमारे भारत के अंदर, उसके ऊपर भी आप लोगों को यहाँ पर सर्च करना है, अगर नहीं पता है तो फिर उसके बाद आंसर देना है। देखो जो कॉलेजियम सिस्टम है ना, इसकी काफ़ी हद तक आलोचना होती है, क्रिटिसिज्म होता है। अब आलोचना किस बेसिस पर होती है, यहाँ पर बोला जाता है इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी नहीं है, कैसे काम कर रहा है। अभी हाल ही में एडिटोरियल भी आया था, आपको मालूम होगा, मुद्दा यही था कि इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी नहीं देखने को मिलेगी, कुछ भी पता नहीं कि किस प्रकार से यहाँ पर इन जजेस को अपॉइंट किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो कॉलेजियम सिस्टम के अंदर पांच जजेस हैं इनके आपस के बीच की यहाँ पर डिस्कशन चल रहा है। अब यहाँ पर आपस में ट्रांसपेरेंसी नहीं है तो इससे नेपोटिज्म का स्कोप काफ़ी बढ़ जाता है। नेपोटिज्म मतलब ये अपने रिलेटिव्स को ही आगे बढ़ा सकते हैं, ऐसा बोला जाता है। प्लस उसके बाद यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन में कहाँ पर देखने को मिलेगी, तो आर्टिकल 124 जो क्लॉज 2 है हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो यहाँ पर बात करता है जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनके अपॉइंटमेंट के बारे में। और उसके बाद जो आर्टिकल 217 217 हमारे भारतीय संविधान का, वो बात करता है हाई कोर्ट के जजेस को कैसे अपॉइंट किया जाता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे G S paper two polity के पॉइंट ऑफ व्यू से।
आगे बढ़ेंगे और एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर पेज नंबर टेन पर आएंगे तो एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। अगेन यहाँ पर पॉलिटी का एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग सीखने वाले हैं। अब यहाँ पर देखो चर्चा क्या हो रही है, लेकिन चर्चा से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, मुझे याद नहीं रहा पहले कहने का <laughs> कोई बात नहीं। तो लेकिन क्या होता है, आप वीडियो को मतलब एक सेकंड भी लगेगा यार, लाइक कर दिया करो, उससे काफ़ी हद तक सपोर्ट मिलता है। प्लस सबसे बड़ी बात है वीडियो और भी बहुत सारे लोगों तक रीच भी होता है, ठीक है। और यहाँ पर इतना काम आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इस वाले आर्टिकल की, तो नीट के द्वारा एक स्टेटमेंट आया, ठीक है। यहाँ पर नीट ने बोला है जो ओसीआई कैंडिडेट्स हैं, ओसीआई क्या उनसे कैंडिडेट होते हैं, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, ये सब भी अपीयर हो सकते हैं नीट के एग्जाम में, बट इन जनरल कैटेगरी। ये एक मुद्दा निकल कर आया है। अब हमें पहले सीखना पड़ेगा ओसीआई क्या है, क्योंकि जब आप लोग पॉलिटी पढ़ोगे, वहाँ पर एक चैप्टर पढ़ोगे सिटीजनशिप वाला, उसके अंदर आपको ओसीआई, एनआरआई, पीआईओ ये सब क्या होते हैं यहाँ पे हम वहाँ पे डिस्कस करने को मिलेगा। लेकिन साथ साथ मैं आपको यहीं पर बता दूंगा ये एग्जैक्टली कौन होते हैं ओसीआई, आपको एक कॉन्सेप्ट सीखने को मिल जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने थर्सडे में यहाँ पर परमिशन दे दी है, बिल्कुल जो ओसीआई कैंडिडेट्स हैं वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं नीट यूजी 2021 के अंदर, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी के अंदर ही ये पार्टिसिपेट करेंगे, इनको जनरल कैटेगरी वालों से कॉम्पीट करना होगा, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। ओके, अब यहाँ पर आप कह सकते हो, देखो जो एनआरआई होते हैं, एनआरआई होते हैं non resident of India. NRI कौन होता है? देखो ये इंडियन रेसिडेंट ही होते हैं, इंडियन सिटीजन ही होते हैं, भारत के ही नागरिक होते हैं जो कि बाहर के विदेश में जाकर रह रहे हैं। लेकिन जो ओसीआई वाले होते हैं, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, ये फॉरेन नेशनल होते हैं, ये दूसरे कंट्री के होते हैं, लेकिन इनका जो ओरिजिन होता है वो इंडिया का ही होता है, ठीक है। अब ये कैसे होता है आगे मैं आपको सब डिटेल बताऊंगा। अभी आप लोग समझने के लिए ऐसा ही पढ़ सकते हो कि यहाँ पर इंडियन ओरिजिन होता है लेकिन ये फॉरेन नेशनल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो जो कि रजिस्टर करते हैं भारत के अंदर ओसीआई कार्ड के लिए, तो ये सब कुछ कहाँ पर रजिस्टर किया जाता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ कहाँ पर है ये सारी चीज़ें, ये सब कुछ हम लोग एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो ध्यान से सुनना क्योंकि कन्फ्यूजन वाला टॉपिक है, लेकिन यहाँ पर कन्फ्यूजन होना नहीं चाहिए क्योंकि हम काफ़ी आसान शब्दों में इसको समझने वाले हैं। Overseas citizenship of India, article GS paper two Indian constitution के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और आपके सिलेबस के अंदर ये चीज़ें मेंशनड है। सबसे पहले हम लोग डेफिनेशन देखेंगे ओसीआई कौन होते हैं। देखो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने यहाँ पर डिफाइन किया है जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया होते हैं वो एक ऐसा व्यक्ति है, एक ऐसा व्यक्ति है जो कि सिटीजन ऑफ इंडिया था कब, ऑन और आफ्टर ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1950, मतलब 26 जनवरी 1950 के समय पर वो सिटीज़न ऑफ इंडिया था या उसके बाद यहाँ पर वो सिटीज़न ऑफ इंडिया था, तो उसको एक तरीके से ओसीआई पर्सन बोला जाएगा, मतलब इंडियन ओरिजिन, वो इंडियन सिटीज़न है, ठीक है, इंडियन सिटीज़न था, बाद में वो फॉरेन चला गया होगा, लेकिन यहाँ पर इतनी तारीख को या तो 26 जनवरी 1950 को था या इसके बाद वाली तारीख को ये इंडियन सिटीज़न था, तो यहाँ पर आप कह सकते हो वो एक तरीके से ओसीआई के तौर पर या फिर ओसीआई के लिए अप्लाई भी कर सकता है, ओसीआई कार्ड होल्डर के लिए एलिजिबल भी हो सकता है।
अब आप कह सकते हो यहाँ पर इसको एक, अब यहाँ पर ये भी बोला गया कि ये तो हम लोगों ने पहला पॉइंट देखा कि वो सिटीज़न ऑफ इंडिया था 26 जनवरी को या उसके बाद से, तो वो ओसीआई के तौर पे आएगा। लेकिन साथ ही साथ ओसीआई कार्ड के लिए वो एलिजिबल हो पाएगा। एक दूसरा पॉइंट यह है कि एक व्यक्ति ओसीआई के लिए एलिजिबल कब हो पाएगा, जब वो यहाँ पर आप कह सकते हो कि आ, मतलब कि उस समय पर 26 जनवरी 1950 के समय पर, ठीक है, वो एलिजिबल था कि वो भारत का नागरिक बन सकता था। अगर मान लो ये व्यक्ति है और ये व्यक्ति सारी सारे के मतलब ये जब आप डिटेल में पढ़ोगे ना पूरा का पूरा सिटीजनशिप, तो उसमें आपको बहुत सारे टॉपिक्स और स्टार्टिंग में कवर करने होंगे, वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं कि मान लो यहाँ पर 26 जनवरी 1950 में एक व्यक्ति था जो कि एलिजिबल था, ये भारत की सिटीजनशिप ले सकता था, ठीक है, बिल्कुल एलिजिबल था, तो यहाँ पर वो व्यक्ति भी ओसीआई के अंदर आएगा, तो ये आप लोग को ध्यान देना है। ये दो कॉन्सेप्ट हो गए। उसके बाद मान लो कोई एक चिल्ड्रा चाइल्ड है या फिर ग्रैंड चाइल्ड है किसी व्यक्ति का, ठीक है, वो भी आपको कह सकते हो कि इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर आता है, ठीक है। मान लो कोई ऐसा व्यक्ति है, उसका कोई चाइल्ड है या ग्रैंड चाइल्ड है, ठीक है, तो यहाँ पर वो भी एक तरीके से इसी क्राइटेरिया के अंदर आएगा, उसको भी यहाँ पर ओसीआई मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। अकॉर्डिंग टू सेक्शन सेवन ए, जो ओसीआई कार्ड रूल है इसके अंदर जो सेक्शन सेवन ए है इसके अंदर बताया गया कि कोई भी एप्लीकेंट, ठीक है, ओसीआई कार्ड के लिए अप्लाई कर सकता है, जो ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया होता है इसके लिए अप्लाई कर सकता है कोई भी एप्लीकेंट। लेकिन ध्यान रखना है वो पाकिस्तान और बांग्लादेश का सिटीज़न नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कोई से एग्जाम में पूछा गया था, तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। मान लो कोई व्यक्ति यहाँ पर बिलोंग कर रहा है पाकिस्तान बांग्लादेश से, वो ओसीआई के लिए अवेलेबल नहीं होगा। साथ ही साथ यहाँ पर कोई ऐसा चाइल्ड है, कोई ऐसा बच्चा है जिसके पेरेंट्स जो है पाकिस्तान या बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं, ठीक है, ही और आप कह सकते हो इनके जो पेरेंट्स हो गए, ग्रैंड पेरेंट्स हो गए, वो भी अगर यहाँ पर पाकिस्तान और बांग्लादेश के सिटीज़न है तो उनको भी यहाँ पर उनके बच्चों को भी ये ओसीआई कार्ड रूल्स के अंदर ओसीआई नहीं मिलेगा, ये आप लोग को ध्यान देना है। उसके बाद यहाँ पर ये जो कैटेगरी है ना, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था हमारी गवर्नमेंट के द्वारा 2005 में, और गवर्नमेंट ने क्या करा कि एक तरीके से जो पीआईओ था, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, और साथ ही साथ जो OCI overseas citizen of India, इनको आपस में मर्ज कर दिया था, मिला दिया था। अब आप कहोगे देखो मान लो ये व्यक्ति अवेलेबल हो गए, ये व्यक्ति एलिजिबल हो गए, इनको ओसीआई कार्ड मिल जाएगा, चलो यहाँ पर भारत की सिटीजनशिप मिलेगी, ओसीआई कार्ड मिलेगा, बेसिकली ओसीआई कार्ड के बारे में बात हो रही है। अब जब ओसीआई कार्ड मिलेगा तो इससे फ़ायदा क्या हो सकता है, मान लो एक व्यक्ति एलिजिबल है, उसको ओसीआई कार्ड मिल चुका, ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया मिल गई। अब यहाँ पर क्या होगा, जब ओसीआई मिलेगा तो उससे क्या होगा कि वो इंडिया के अंदर मल्टीपल टाइम्स एंटर कर सकता है, ठीक है। उसके साथ साथ उसको मल्टीपर्पज़ लाइफ लॉन्ग वीज़ा मिल सकता है कि वो इंडिया के अंदर विजिट कर सकता है, या आप लोग ध्यान रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर कोई इंडिविजुअल है जो कि रजिस्टर हो जाता है एज आ ओसीआई, उसका ओसीआई मिल जाता है, तो आप कह सकते हो यहाँ पर वो पाँच साल के लिए अगर उसको ओसीआई मिलता है तो उसके बाद यहाँ पर वो इंडियन सिटीजनशिप के लिए भी अप्लाई कर सकता है, सबसे बड़ी बात। देन उसके बाद यहाँ पर जितने भी इंडियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं वहाँ सभी पर ओसीआई कार्ड होल्डर्स को एक स्पेशल इमिग्रेशन काउंटर भी मिलेगा। उसके बाद जो ओसीआई कार्ड होल्डर्स होते हैं वो अपना एक स्पेशल बैंक अकाउंट ओपन करवा सकते हैं भारत के अंदर। साथ ही साथ जो नॉन फार्म प्रॉपर्टी होती है वो भी यहाँ पर ओसीआई होल्डर्स परचेज कर सकते हैं और यहाँ पर पैन नंबर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद लिमिटेशन क्या होती है, तो यहाँ पर कुछ दिक्कतें भी हैं। वो दिक्कत क्या है, मान लो कोई यहाँ पर व्यक्ति है उसको ओसीआई कार्ड मिल चुका है, लेकिन फिर भी यहाँ पर उसको राइट्स नहीं मिलेंगे कि वो वोट दे सके, ठीक है। ओसीआई कार्ड होल्डर्स को वोटिंग राइट्स नहीं मिलते हैं, प्लस वहाँ पर उसको गवर्नमेंट जॉब भी नहीं मिलती है, तो यहाँ पे आप ध्यान रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर और भी चीज़ें बोली गई, जैसे कि वो एक तरीके से रिस्ट्रिक्ट एरियाज़ में ट्रैवल नहीं कर सकता, जहाँ जहाँ पर एक तरीके से रिस्ट्रिक्शन लगे होते हैं, जाना मना होता है, वहाँ पर ट्रैवल नहीं कर सकता है जब तक गवर्नमेंट परमिशन ना दे, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ को करेक्ट कर लेना। ओसीआई कार्ड होल्डर्स के अंदर रिस्ट्रिक्शन ये भी है कि यहाँ पर वो लोग एक तरीके से परचेज एग्रीकल्चर और फार्म लैंड को लेकर रिस्ट्रिक्शन देखने को मिलता है, मतलब कि ये लोग कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर और फार्म लैंड को भी परचेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको करेक्ट कर लेना, जो कि अभी हमने ऊपर डिस्कस किया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट है ओसीआई कार्ड होल्डर्स के बारे में, तो आपको ध्यान रखना है। वो सिटीज़न जो कि एक तरीके से एलिजिबल थे 26 जनवरी 1950 में भारत की सिटीजनशिप लेने के लिए, तो वो ओसीआई के तौर पर आएंगे। ये आप लोग को ध्यान रखना है कौन कौन है ओसीआई, इसके बारे में नोट्स वगैरह मैंने सारे प्रिपेयर करवा के आपको दे दिए हैं। उसका नेक्स्ट आर्टिकल बात हो रही है अर्बन मिशन के बारे में। देखो अर्बन मिशन क्या है, अभी हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पर क्या किया गया, जो हमारा स्वच्छ भारत मिशन अर्बन है जिसको हम लोग एस बी एम यू बोलते हैं, उसके बाद एक है हमारे पास अमृत मिशन, ठीक है, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. यहाँ पे बोला गया जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, वो फ्राइडे में लॉन्च करेंगे इन मिशंस को, और यहाँ पर S B M U two point zero आएगा और अमृत टू पॉइंट ज़ीरो आएगा। और इसका मेन मकसद ये होगा कि आने वाले पाँच सालों के अंदर हम लोग एक तरीके से क्लीनलीनेस की तरफ बढ़ें, साफ़ सफाई की तरफ बढ़ें, प्लस उसके बाद जो एक तरीके से वाटर सिक्योरिटी है उसकी तरफ बढ़ें। अब बेसिकली ये मिशन क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लो 1.41 लाख करोड़ रुपए यहाँ पर जारी करे गए हैं किसके लिए, जो एस बी एम है मतलब कि स्वच्छ भारत मिशन 2.0 है उसके लिए ये यू लगा है, मतलब अर्बन वाला मिशन है। उसके बाद जो 2.87 लाख करोड़ है वो यहाँ पर अमृत के लिए प्रपोज किए गए हैं, तो आप लोग को ध्यान देना है। यहाँ पे एक एक करके मैं आपको बताता हूँ स्वच्छ भारत मिशन ये अर्बन क्या है। Article G S paper two health के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जो ministry of housing and urban affairs है उन्होंने यहाँ पर इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था। इस इनिशिएटिव के अंदर बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड करी गई हैं, O D F, O D F plus और O D F plus plus. अब यहाँ पर क्या है, ओ डी एफ मतलब ओपन डेफिकेशन फ्री, मतलब खुले में शौच ना करे कोई भी, इसके ऊपर यहाँ पर ध्यान रखता है यह स्वच्छ भारत मिशन। और इसी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारे लोगों को एक तरीके से रोका जाता है कि लोग जो है खुले में शौच ना करें, खुले में यूरिनेट ना करें, इसके ऊपर रखा जाता है ध्यान, प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये मतलब क्लीनलीनेस के ऊपर पूरी तरह से फोकस किया गया है। तो इसके अंदर आपको ओपन डेफिकेशन फ्री वाला कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा, प्लस उसके बाद वाटर का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर बोला गया कि देखो बहुत सारा गंदा पानी होता है जो कि यहाँ पे वाटर बॉडीज़ के अंदर डाल दिया जाता है, तो इस चीज़ के ऊपर भी रोक लगाई जाएगी और इस चीज़ के ऊपर भी रोक लगाने के लिए स्वच्छ भारत मिशन काम करता है, ठीक है, ताकि यहाँ पर गंदा पानी रिवरों के अंदर ना आए, जिससे यहाँ पर रिवर काफ़ी हद तक पॉल्यूट हो जाती हैं। आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर जो पूरा का पूरा ये एक तरीके से ये स्वच्छ भारत मिशन है, ये यहाँ पर काम करता है कि जो भी शहर है वो गार्बेज फ्री रहें, यहाँ पर कूड़ा करकट ना रहे बिल्कुल भी, इनको हटा दिया जाए, इनका मैनेजमेंट प्रॉपरली हो पाए, तो इसके ऊपर भी ध्यान रखता है, ये आपको ध्यान रखना है। आज के टाइम पर लगभग चार शहर ऐसे हैं जो कि इंदौर हो गया, उसके बाद अंबिकापुर हो गया, देन उसके बाद नवी मुंबई हो गया, देन उसके बाद मैसूर हो गया। इनको सर्टिफाइड किया गया है as a five star city, ठीक है, फाइव स्टार सिटी की तरीके पर सर्टिफाई किया गया क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कुछ आपको क्लीन देखने को मिलेगा और इंदौर को तो काफ़ी बड़ा टैग भी मिल चुका है सबसे ज़्यादा साफ़ सुथरी शहर का, ये आप लोग को ध्यान होगा। अब ये जो स्वच्छ भारत मिशन 2.0 है, इसको आने वाले पाँच साल के लिए इंप्लीमेंट किया गया है। 2021 से लेकर 2026 तक बहुत सारे एरियाज़ के ऊपर फोकस करने वाले हैं, जैसे कि जो वेस्ट वाटर मैनेजमेंट होता है उसको करा जाएगा, वेस्ट वाटर ट्रीट किया जाएगा, जो गंदगी है, गार्बेज है, कूड़ा करकट है, उन सबको मैनेज किया जाएगा, प्लस जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है उसको कम से कम हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ये फोकस रखा गया है। उसके बाद जो अमृत मिशन है, ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी मिशन है, योजनाएं हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे एग्जाम के लिए क्योंकि डायरेक्ट सरकारी स्कीम्स हैं ये सारी। अमृत मिशन की मैंने आपको फुल फॉर्म बता दी थी, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. इसको लॉन्च किया गया था साल 2015 में और इस ये housing and urban affair ministry के अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसका मेन मकसद क्या है? इसका मेन मकसद है कि हर एक घर के अंदर जो पानी है, एक तरीके से टैप वाटर है, वो पहुंच सके, सप्लाई ऑफ वाटर आराम से पहुंच सके, ये मेन फोकस रखा जाता है। उसके बाद यहाँ पर साथ ही साथ एक मेन फोकस रखा जाता है जो पॉल्यूशन है वो कम से कम हो, ये भी एक मेन फोकस रखा जाता है। लोग जो है यहाँ पे वॉकिंग और साइकिलिंग को अच्छे से प्रमोट कर सकें, ये एक फोकस रखा जा सकता है। प्लस यहाँ पर मेन फोकस ये भी रखते हैं जो ग्रीन स्पेस है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े, मतलब हरियाली रहे पूरे शहर के अंदर, ठीक है, छोटे मोटे पार्क्स क्रिएट करें लोग, वाटर सप्लाई प्रॉपर रहे, जो वेस्ट मैनेजमेंट है उसको करा जाए, या फिर जो ड्रेनेज है उसको साफ़ रखा जाए, ड्रेनेज सिस्टम को सही से रखा जाए। प्लस उसके बाद यहाँ पर ये लोग एक फोकस ये भी रखते हैं जो स्ट्रीट लाइट्स होती हैं, यानी कि गलियों में जो बड़ी बड़ी लाइट्स आपको देखने को मिलती हैं उनको रिप्लेस किया जाए एलईडी लाइट से, ये भी एक मेन फोकस है अमृत मिशन के अंदर, तो आप लोग को ध्यान देना है। ये कुछ मिशन है, इनकी 2.0 लॉन्च हो चुका है, आने वाले पाँच साल के अंदर इनको भी बहुत सारी जगह पर इंप्लीमेंट करने वाले हैं एरिया को साफ सुथरा बनाने के लिए, ये इस आर्टिकल के अंदर समझाया गया है। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ, पेज नंबर 11 के ऊपर आएंगे, दैट इज बिजनेस सेक्शन। एक यहाँ पे आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे बात करेंगे जो हमारा कोर सेक्टर है वो अगस्त के महीने में 11.6% तक ग्रो हुआ है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। इंडिया के अंदर आपको लगभग आठ कोर इंडस्ट्रीज़ या फिर आठ कोर सेक्टर्स आपको देखने को मिलते हैं, आपको मालूम होगा। अब इनके अंदर काफ़ी हद तक ग्रोथ देखने को मिली। अगस्त के महीने का डेटा है, 11.6% से ग्रो हुए हैं। हालांकि काफ़ी बुरी हालत चल रही थी हमारे इंडस्ट्रीज़ की इस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, इस लॉकडाउन की वजह से। आपको मालूम होगा पिछले साल बहुत ही ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन आ चुका था इन सभी एट कोर इंडस्ट्रीज़ के अंदर। नाउ अभी यहाँ पर काफ़ी हद तक राहत मिली है कि अगस्त के महीने में ये ग्रो हुआ है और आगे हम लोग यहाँ पर एक तरीके से होप ये करते हैं कि आगे भी लगातार ग्रो होगा। प्लस यहाँ पे एक एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है चार से छः परसेंट तक और ग्रोथ देख सकते हैं हम लोग सितंबर के महीने में। अब ये लगातार ग्रो होता रहेगा क्योंकि कोविड नाइन्टीन को लेकर हमने काफ़ी हद तक काम किया, वैक्सीन प्रोवाइड करवाई है, अभी चीज़ें रेगुलरली ओपन चल रही हैं। नाउ यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ ये जो आठ कोर इंडस्ट्रीज़ हैं बेसिकली ये कौन कौन सी हैं, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि हमें जाननी चाहिए। आपको ये आठ कोर इंडस्ट्रीज़ देखने को मिलेंगी। एक है कोल, उसके बाद crude oil, natural gas, refinery, फिर उसके बाद स्टील, सीमेंट, फर्टिलाइज़र और इलेक्ट्रिसिटी। ये हमारे पास आठ कोर इंडस्ट्रीज़ हैं, इनका यहाँ पर टोटल डेटा लिया जाता है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। इसी के नीचे एक छोटा सा आर्टिकल है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया मिलकर कंक्लूड करेंगे अपने फ्री ट्रेड पैक्ट को साल 2022 के अंत तक। जो बायलैटरल ट्रेड है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, जो व्यापार है वो एक तरीके से बोला जा रहा है वो डबल हो सकता है, वो लगभग fifty two billion Australian Australian dollars तक यहाँ पर पहुँच सकता है। ए लगा हुआ है आगे, इसका मतलब Australian dollar 52 billion Australian dollar तक यहाँ पर आप कह सकते हो इनका जो व्यापार है वो पहुँच सकता है, ऐसा यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन मिनिस्टर का कहना है। तो दोनों मिलकर एग्री कर चुके हैं थर्सडे में कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इसको पूरी तरह से कंक्लूड करेंगे साल 2022 तक। और यहाँ पर एक इंटरिम एग्रीमेंट के साथ यहाँ पर ये सब कुछ डिस्कशन हुआ। उसके बाद आपको कहना मतलब आपको यहाँ पर देखना यह है जो भी बातचीत हुई है वो यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन जो मिनिस्टर थे दान तेहन, इनकी बातचीत हुई है हमारे कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर पीयूष गोयल साहब के थ्रू, ठीक है। तो इनके आपस में डिस्कशन हुआ है, ज़्यादा अभी कुछ भी नहीं है इंपॉर्टेंट जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो। यहाँ पे बस एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट क्या होता है? फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एक ऐसा एग्रीमेंट होता है जो कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में अगर होगा तो कंट्रीज़ कहीं ना कहीं ड्यूटीज़ के ऊपर काफ़ी हद तक छूट देती हैं, रिलैक्सेशन देती हैं, या फिर कोई टैक्सेस होते हैं या टैरिफ्स होते हैं उनके ऊपर काफ़ी हद तक रिलैक्शन रिलैक्सेशन दिया जाता है और इसकी वजह से काफ़ी हद तक जो इनके बीच का व्यापार है वो भी ग्रो होता हुआ नजर आता है। पेज नंबर ट्वेल्व पर आएंगे, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। एक ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ पर आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें ने बात करनी है चाइना के belt and road initiative plan के बारे में। अभी बात करते हैं हम लोग चाइना के बीआरआई प्लान के साथ साथ जो चाइना का डेट ट्रैप पॉलिसी देखने को मिलती है, डेट ट्रैप डिप्लोमेसी देखने को मिलती है, वो क्या होती है इसमें भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आज के टाइम पर लगभग जो हिडन डेट है चाइना के बीआरआई प्लान के पार्टनर का वो काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। लगभग बयालीस कंट्री ऐसी हैं जहां पर चाइना ने काफ़ी हद तक पैसा लगा रखा है। एक नई स्टडी बताती है 385 बिलियन डॉलर्स तक के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो चाइना चला रहा है बहुत सारे कंट्रीज़ के अंदर। एक चाइना का प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ये अभी तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, अभी तक जो चाइना ने पैसा प्रोवाइड किया है वो लोन्स की फॉर्म में भी प्रोवाइड किया है, साथ ही साथ कुछ ऑफिशियल इन्वेस्टमेंट भी किया है जिसको यहाँ पर बोला गया ऑफिशियल फ्लॉज और ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस भी प्रोवाइड किया है। अगर हम बात करें सबसे बड़े रिसिपिएंट कौन-कौन है, साल 2000 से लेकर साल 2017 तक इराक ने चाइना से रिसीव किया है 8.5 बिलियन डॉलर। उसके बाद नॉर्थ कोरिया ने 7.17 बिलियन डॉलर, इथियोपिया ने 6.57 बिलियन डॉलर। आप कह सकते हो ये सबसे बड़े रिसिपिएंट देखने को मिलेंगे ओडीए के। ओडीए मतलब ऑफिशियल जो डेवलपमेंट असिस्टेंस है उसका। तो यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर रशिया हो गया, वेनेजुएला हो गया, एंगोला हो गया, और यहाँ पर ये भी सबसे बड़े रेसिपिएंट है चाइना के लोन के। चाइनीज़ लोन यहाँ पर इन कंट्रीज़ को सबसे ज़्यादा आया है। अब बात करते हैं भारत की, तो भारत लगभग तेईसवें नंबर पर इस लिस्ट के अंदर आएगा। भारत के अंदर भी चाइनीज़ लोन्स बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। साल 2000 से लेकर साल 2017 तक का यह डेटा काउंट किया गया। इस बीच में भारत ने लगभग 8.86 बिलियन डॉलर्स यहाँ पर रिसीव करे हैं। ठीक है, तो ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। उसके बाद कुछ ऐसी कंट्रीज़ आती हैं जो कि पूरी तरह से फंस चुकी हैं चाइना के चंगुर में, और चाइना मतलब वो कौन कौन सी है, वो है श्रीलंका हो गई, पाकिस्तान हो गया। ये कुछ ऐसी कंट्रीज़ है जिनके ऊपर आज के टाइम पर लगभग बहुत ज़्यादा कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा चाइना का। चाइना के आज के टाइम पर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं इन कंट्रीज़ के ऊपर, वो भी आप लोग देख पा रहे होंगे, वो यहाँ पर बताया गया। तो चाइना की अपने आप में ये एक बहुत बड़ी डेट ट्रैप पॉलिसी देखने को मिलती है। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे डेट ट्रैप डिप्लोमेसी एग्जैक्टली क्या होता है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन चुका है आज के टाइम का। ठीक है, यहाँ पर आप लोग को ध्यान देना है। डेट ट्रैप पॉलिसी का मतलब ये होता है, चाइना क्या करता है, बहुत सारी कंट्रीज़ को बहुत सारा पैसा प्रोवाइड करवा देता है। अब यहाँ पर उसके कंट्रीज़ को इतना सारा पैसा मिल गया, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दिया, अब वो कंट्रीज़ पैसा तो चुका पाती नहीं है, तो उन कंट्रीज़ के ऊपर काफ़ी हद तक चीज़ों को एक तरीके से कैप्चर करना चालू करेगा। जैसे यहाँ पर श्रीलंका के हम्बनतोटा पोर्ट के बारे में आप लोग जान सकते हो। ठीक है, यहाँ पर आप लोग इस पिक्चर में काफ़ी सारी चीज़ें चीज़ें क्लियर कर पाओगे। वो ये है कि चाइना ने यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे श्रीलंका के, सॉरी, चाइना ने यहाँ पर श्रीलंका के अंदर काफ़ी हद तक इन्वेस्टमेंट किया। चाइना ने यहाँ पर आप कह सकते हो हम्बनतोटा पोर्ट जो है इसके ऊपर कंट्रोल किया। उसके बाद यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर तो पूछो ही मत, पाकिस्तान के अंदर ग्वादर पोर्ट के साथ साथ बहुत सारा इन्वेस्टमेंट किया है, पाकिस्तान पूरी तरह से बिक चुका है। उसके बाद यहाँ पर और कौन से जिबूटी के अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा चाइना का बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा। उसके बाद म्यांमार के अंदर आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा जो कि आज के टाइम पर चल रहा है। और उसके बाद वनातु के अंदर बहुत सारा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर चाइना लगातार इन्वेस्टमेंट कर रहा है, बहुत सारा पैसा लगा देता है, उसके बाद ये कंट्री फंस जाती है डेट ट्रैप के जाल में, मतलब ये पैसा इसको चुका पाती नहीं है, फिर उसके बाद चाइना के अकॉर्डिंग इनको चलना पड़ता है। ये कुछ चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। ओके, तो अब चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर। उससे पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा, आपको ओसीआई समझ में आ गया ना? ठीक है, कहीं कन्फ्यूजन तो पैदा नहीं हुआ, और मतलब कि कोई बात नहीं, अगर हुआ भी होगा तो मैं कोई बात नहीं फिर से बता दूंगा। ठीक है, डेफिनेटली यहाँ पर दोबारा हम लोग सीखेंगे, इसमें कोई आ, वो मतलब ऐसी बात नहीं है, हम लोग दोबारा इसको समझ लेंगे। ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट आर्टिकल देख पाओगे जो एडिटोरियल है। यहाँ पर ऑथर ने काफ़ी अच्छा एडिटोरियल लिखा है। अब एडिटोरियल लिखा क्या है, जो भी मीटिंग के अंदर डिस्कशन हुआ है वही सारे डिस्कशन यहाँ पर बताया गया है। क्वाड मीटिंग के अंदर क्या क्या चर्चा हुई है उसके बारे में चर्चा हुई है, यहाँ पे हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, क्या आपस में डिस्कशन किया गया है, एक एक पॉइंट हम लोग कवर करने वाले हैं। उसके बाद ये जो आर्टिकल है ये खुद किसके द्वारा लिखा गया है, जो चीफ मिनिस्टर हैं एक तरीके से मध्य प्रदेश के, उनके द्वारा खुद लिखा गया है। तो ऑब्वियस ही बात है, मध्य प्रदेश के डेवलपमेंट के ऊपर बात करिए, काफ़ी हद तक कुछ अचीव किया है। साफ सफाई के मामले में मध्य प्रदेश काफ़ी आगे आपको देखने को मिलेगा, वो इन्होंने यहाँ पर लिखा है।
उसका एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, पीएम पोषण स्कीम के बारे में चर्चा कर रहा है। तो पीएम पोषण स्कीम क्या है जिसको अभी अप्रूवल मिला उसको डिस्कस करेंगे। तो फ्राइडे में यहाँ पर एक इंटरव्यू पोस्ट होता है, इस इंटरव्यू को आप लोग पढ़ भी सकते हो, नहीं भी पढ़ोगे तो भी यहाँ पर कोई बात नहीं है। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ये बात करता है जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशनल बना देना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इन पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में कुछ भी चीज़ें मेंशनड नहीं है तो उनको बना देना चाहिए, ऐसा यहाँ पे आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। टू द पॉइंट हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहला एडिटोरियल ये वाला। अब देखो यहाँ पर हम लोग नोट्स की फॉर्म में डिस्कस करेंगे, टू द पॉइंट बात करने वाले हैं जो जो कि अभी यहाँ पर मीटिंग के अंदर डिस्कशन हुआ है। सबसे पहली बात आपको ध्यान देनी है कि अभी यहाँ पर हाल ही में जो हमारे इंडियन प्राइम मिनिस्टर थे वो यूएस की विजिट पर गए और वहाँ पर बहुत कुछ हुआ। हमने बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ बायलेटरल समिट किया, यूएसए के साथ बायलेटरल समिट किया, क्वाड की मीटिंग हुई, फिर उसके बाद यूएनजीए के अंदर इवेंट हुआ, वहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच दी, ये सब कुछ बहुत हुआ है। अभी मतलब इस महीने में बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली हैं। अब यहाँ पर बात करेंगे क्वाड की समिट के बारे में। क्वाड मतलब सब कुछ बता चुका हूँ, मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था, चार कंट्रीज है इसके अंदर, उनके बीच में यह समिट हुआ था। और सबसे पहली बार ये आपको ध्यान रखना है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि ये जो क्वाड समिट है वो आपस में बैठकर लीडर्स ने बातचीत करी है। अभी तक यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ था कि क्वाड के लीडर्स ने आपस में बैठकर बातचीत करी हो, तो पहली बार ऐसा हुआ है। इसी वजह से इसको बोला गया first in person meeting of Quad, मतलब कि पहली बार चारों लीडर्स ने बैठकर क्वाड के बारे में बातचीत करी थी। ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं आर्टिकल जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाल ही में फर्स्ट इन पर्सन मीटिंग हुई है क्वाड लीडर्स की और यूएस ने इस मीटिंग को होस्ट किया। बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन किया गया, क्लाइमेट चेंज को लेकर, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को लेकर, वैक्सीन को लेकर, इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर, चाइना को लेकर, ये सारा डिस्कशन यहाँ पर मीटिंग के अंदर हुआ है। एक एक करके डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्वाड के बारे में कुछ चीज़ें जान लेनी चाहिए। तो इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएस चार कंट्रीज़ का ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। लगभग 2008 के बाद प्रॉपरली क्वाड ये फॉर्म होना चालू हुआ था। सबसे पहला कॉन्सेप्ट यहाँ पर शिंजो अबे साहब के द्वारा यहाँ पर दिया गया था। लेकिन यहाँ पे क्या बात हो रही है, क्वाड ग्रुप को बनाया गया, इसका ने जो लगभग नवंबर 2017 में अपनी प्रॉपर शेप लेना चालू करी और उसके बाद इस क्वाड ग्रुप का मेन फोकस था इंडो पैसिफिक वाले रीजन को फ्री और ओपन बनाना, चाइना के इन्फ्लुएंस से बचाना। और साथ ही साथ यहाँ पर साल 2020 के अंदर इन चारों कंट्रीज़ के बीच में एक अभ्यास हुआ था जिसको हम लोग मालाबार नेवल एक्सरसाइज बोलते हैं। आपको मालूम होगा ऑस्ट्रेलिया भी यहाँ पर इसके अंदर ऐड हुआ और चारों कंट्रीज़ ने यहाँ पर यह अभ्यास भी करा था। तो फर्स्ट ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज थी चारों कंट्रीज़ के बीच में लगभग पिछले दस सालों के अंदर, जो कि प्रॉपरली हुई है। उसके बाद अभी जो इस साल का मार्च 2021 निकला है, वहाँ पर भी क्वाड लीडर्स के बीच में बातचीत हुई थी, आपस में वर्चुअली डिस्कशन हुआ था। वर्चुअली मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत हुई थी इन कंट्रीज़ के बीच में। अब यहाँ पर फाइनली एक फर्स्ट इन पर्सन मीटिंग हुई है, मतलब आपस में बैठकर डिस्कशन हुआ है अभी कुछ दिन पहले। और साथ ही साथ आपको मालूम होगा क्वाड के साथ साथ एक और मतलब क्वाड का अनाउंसमेंट तो बहुत पहले हो चुका था, लेकिन एक ग्रुप का और अनाउंसमेंट हुआ है हाल ही में, वो है ऑकस ग्रुप। ऑकस की फुल फॉर्म है ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस। इन तीनों कंट्रीज़ का एक और नया ग्रुप आ चुका है जिसका भी काम बिल्कुल क्वाड की तरह ही है, इंडो पैसिफिक वाले रीजन को ओपन और फ्री बनाना। ठीक है, तो ये चीज़ हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं क्वाड के बारे में भी।
अब बात करते हैं हम लोग क्वाड की जो समिट हुई है उसके मेजर हाईलाइट्स क्या क्या हैं, क्या क्या डिस्कशन हुआ था। सबसे पहला डिस्कशन उठाया गया अफगानिस्तान का मुद्दा, ठीक है। अफगानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा अनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी, तो अफगानिस्तान के अंदर कैसे पीस को हम मेंटेन कर सकते हैं, प्लस उसके बाद यहाँ पर साउथ एशिया के अंदर अपना जो कॉपरेशन है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं, ये डिस्कशन हुआ। दूसरा डिस्कशन वैक्सीन को लेकर किया गया कि अभी यहाँ पर क्वाड कंट्रीज़ ने मिलकर यहाँ पर प्लेज कर ली है, यहाँ पर इन्होंने बोला है कि 1.2 बिलियन कोविड 19 वैक्सीन डोजेज को यहाँ पर देने वाले हैं दुनिया भर में। दुनिया भर में इतनी वैक्सीन यहाँ पर डोनेट करेंगे ये चारों कंट्रीज़। उसके बाद तीसरा initiative build back better health security, मतलब कि ये लोग हेल्थ को लेकर भी काम करने वाले हैं। बहुत सारी बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि काफ़ी तेज़ी से एक्सपेंड हो रही हैं, अब यहाँ पर उनको सर्विलेंस किया जाएगा, उनके ऊपर निगरानी रख के उनके रिगार्डिंग रिस्पॉन्स लिया जाएगा, तो ये कॉन्सेप्ट रखा गया। उसके बाद ये वाला जो मुद्दा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो जो जो इंपॉर्टेंट डिस्कशन है वो मैं आपको बताऊंगा। ये इंपॉर्टेंट डिस्कशन क्यों है, क्योंकि यहाँ पर बोला गया क्वाड इंफ्रास्ट्रक्चर कोऑर्डिनेशन ग्रुप, जो जी सेवन ग्रुप्स हैं, जी सेवन के अंदर टोटल ये सात कंट्रीज़ हैं। कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं नीचे कमेंट सेक्शन में आप सभी लोगों को उसका नाम बताना है। पहले मैं इसकी ट्रिक वगैरह भी आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ। नाउ यहाँ पर जो ये जी सेवन ग्रुपिंग है बेसिकली इन्होंने हाल ही में अनाउंस किया है build back better world initiative. देखो इस इनिशिएटिव को हम लोग बी थ्री डब्ल्यू इनिशिएटिव बोलते हैं। इसके बारे में डिटेल में जानना है तो आज के मॉर्निंग वाले Daily Current Affairs वाले वीडियो में मैंने डिस्कस किया था। बाय द वे आपको मालूम होगा इस चैनल पर डेली बेसिस पर दो वीडियो अपलोड होते हैं, मॉर्निंग में पाँच बजे एक Daily Current Affairs वाला, फिर उसका सात से साढ़े सात के बीच में द हिंदू का वीडियो अपलोड होता है। दोनों को देखा करो क्योंकि यहाँ पर डीसीए के अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो आज हमने यहाँ पर बी थ्री डब्ल्यू के बारे में डिस्कस किया था। बी थ्री डब्ल्यू क्या है? यह है build back better world initiative. तो जी सेवन कंट्रीज़ ने जो हाल ही में मीटिंग हुई थी उन्होंने यहाँ पर इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया था और इस इनिशिएटिव का मेन मकसद यह है कि जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जो कि जिसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था, जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको टैकल करना। चाइना क्या करता है, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है, तो इस चीज़ को काउंटर करने के लिए यहाँ पर जी सेवन कंट्रीज़ ने इस वाले ग्रुप को बनाया था। यहाँ पर ये जो ग्रुप है ये मेन फोकस रखेगा कि ये लोग यहाँ पर जो भी कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर विकास बहुत कम है वहाँ पर एक तरीके से इन्वेस्टमेंट किया जाए। चाइना जहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेगा, देखो होती है कंट्रीज़ क्या पहुँच जाती है, कंट्रीज़ पहुँच जाती है चाइना के पास, लोन दे दो। लेकिन अब क्या होगा, यहाँ पर ये कंट्रीज़ उतर चुकी हैं फील्ड में और इनका जो बजट है वो चाइना के बजट से मतलब दुगना बजट है। अब ये लोग भी यहाँ पर क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, लेकिन चाइना का खेल अलग है। चाइना यहाँ पर डेट ट्रैप पॉलिसी अपनाता है, उनके ऊपर कब्जा करता है, उनके चीज़ें खरीदता है, ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर ये कंट्रीज़ नहीं, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना, ये कंट्रीज़ यहाँ पर एक तरीके से हेल्प कर रही हैं, प्लस और साथ ही साथ जो चाइना का बी आर आई वाला प्लान है, इन्वेस्टमेंट वाला प्लान है, इसको काउंटर कर रही हैं। उसके बाद यहाँ पर और क्या डिस्कशन हुआ, और डिस्कशन हुआ कि जो क्लाइमेट चेंज है उसको कैसे टैकल किया जा सकता है। ऑब्वियस सी बात है, नॉर्मल सी बात है, लगातार हर एक समिट हर एक मीटिंग के अंदर हो रही है।
उसके बाद यहाँ पर एक यूनिक पॉइंट ये भी है ग्रीन शिपिंग नेटवर्क के बारे में। यहाँ पे बोला ग्रीन पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, मतलब कि जो चारों कंट्रीज़ है क्वाड के अंदर चारों कंट्रीज़ के एक एक पोर्ट होंगे, वहाँ से जो शिप वगैरह होंगे वो एक तरीके से एक तरीके से वहाँ पे ग्रीन पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को फैलाया जाएगा, ऐसा बोला गया है। जो पोल्यूशन वगैरह है उसको कम किया जाएगा। उसके बाद क्लीन हाइड्रोजन पार्टनरशिप को और ज़्यादा मजबूत किया जाएगा। अगेन यहाँ पर एक तरीके से वापस से पॉल्यूशन को कम करने की बात करी गई है। उसके बाद क्लाइमेट चेंज के बारे में मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर उसके अलावा आपको मालूम होगा अभी आने वाले टाइम पर नवंबर के महीने में ग्लासगो में एक मीटिंग होगी एनवायरनमेंट को लेकर, तो उसके बारे में डिस्कशन तो हम लोग आने वाले टाइम पर करेंगे ही, अभी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसके बारे में है नहीं। उसके बाद एक यूनिक पॉइंट यह है इन चारों कंट्रीज़ के ग्रुपिंग का, वो यह है क्वाड फेलोशिप को लॉन्च किया गया। क्वाड फेलोशिप क्या होगी, इन चारों कंट्रीज से लगभग 25-25 स्टूडेंट्स निकल कर आएंगे। कितने हो गए, चारों कंट्री से 25-25 स्टूडेंट निकल कर आएंगे तो 100 स्टूडेंट हो जाएंगे। तो 100 स्टूडेंट को यहाँ पर एक फेलोशिप प्रोवाइड करवाई जाएगी और ये 100 स्टूडेंट यूएस की एक यूनिवर्सिटी में जाकर पढ़ेंगे और इनको एक तरीके से स्टेम की नॉलेज प्रोवाइड करवाई जाएगी, स्टेम के अंदर काम करेंगे, मतलब science, technology, engineering, mathematics programme के ऊपर यहाँ पर ये लोग फोकस करने वाले हैं। ये आपको ध्यान रखना है। एक डेवलपमेंट ये हुआ। उसके बाद यहाँ पर दोनों ने मिलकर फोकस किया है फाइव जी टेक्नोलॉजी के ऊपर। पुराना पॉइंट है, देखो फाइव जी टेक्नोलॉजी के ऊपर पहले से यहाँ पर कंट्रीज मिलकर काम कर रही हैं। एक नया पॉइंट ये भी निकल कर आता है कि अब की बार यहाँ पर जो डिस्कशन हुआ है उसके अंदर इन्होंने यहाँ पर बात करी है साइबर सिक्योरिटी को लेकर। आज के टाइम पर हमने देखा पिछले कुछ टाइम पर लगातार चाइना के द्वारा बहुत सारे साइबर अटैक हुए हैं, तो इन अटैक्स को कैसे टैकल किया जा सकता है उसके बारे में यहाँ पर इन्होंने क्वाड के मीटिंग के अंदर डिस्कशन किया। उसके बाद एक डिस्कशन हुआ सैटेलाइट डेटा शेयरिंग को लेकर। जो क्वाड ग्रुपिंग है वो एक तरीके से अब ये लोग आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे, कोऑपरेट करेंगे। जो डेटा शेयरिंग होती है सैटेलाइट के माध्यम से जो भी डेटा कलेक्ट होता है उस डेटा को ये चारों कंट्रीज आपस में शेयर करती हुई नजर आएंगी। ये यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपको देखने को मिलने वाला है। तो ये सब कुछ यहाँ पर डिस्कशन हुआ है इस आर्टिकल के अंदर, आप लोग खुद भी रीड कर सकते हो क्या क्या मीटिंग के अंदर बातचीत हुई है। इंडिया के लिए यहाँ पर एक बहुत अच्छा मौका है। इंडिया यहाँ पर आप कह सकते हो इन कंट्रीज़ के साथ मिलकर काफ़ी कुछ अचीव कर सकता है और इंडिया के लिए यहाँ पर एक बहुत बढ़िया मौका है कि एडवांस इकोनॉमीज़ के साथ मिलकर हम लोग को काम करने का मौका मिल रहा है। और इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर यहाँ पर सबसे बड़ी बात आपको पीस एंड सिक्योरिटी मेंटेन करने का भी एक मौका मिल रहा है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे एक आर्टिकल है, देख पाओगे, जो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने यहाँ पर ये आर्टिकल लिखा है। तो इन्होंने बोला कि देखो मध्य प्रदेश के अंदर आज के टाइम पर सिचुएशन काफ़ी हद तक सुधर चुकी है। आर्टिकल में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एक ओवरव्यू देने वाला हूँ। तो 2 अक्टूबर 2014 में क्या हुआ था, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं इन्होंने लॉन्च कर दिया था एक कैंपेन। वो यहाँ पर आप देख पाओगे जो महात्मा गांधी जी के एक तरीके से बर्थ एनिवर्सरी थी उस पर एक कैंपेन लॉन्च किया एक स्वच्छ भारत अभियान का, यानी कि एक तरीके से भारत को हम लोग स्वच्छ बनाएंगे, साथ ही साथ जो ओपन डेफिकेशन है, जो खुले में शौच होता है उसको पूरी तरह से रोकेंगे। ये यहाँ पर 2014 में इसकी नींव रखी गई थी। फिर उसके बाद आप कह सकते हो इससे हमारी सोसाइटी के अंदर काफ़ी हद तक बदलाव आए। बात करी गई है, ऑब्वियसली बात है जब मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं तो मध्य प्रदेश की बात करेंगे। इन्होंने यहाँ पर बोला है कि देखो लोग मानते हैं कि गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनके एरिया को साफ़ सुथरा रखें, ऐसा नहीं है। प्राइम मिनिस्टर का आइडिया ये था कि जो लोग हैं उन लोग की खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने एरिया को साफ़ सुथरा रख सकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जो कि मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिला है। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने बोला कि देखो यहाँ पर मेरे चीफ, मैं चीफ मिनिस्टर मध्य प्रदेश का। उसके बाद इसी के साथ यहाँ पर बोला गया देखो यहाँ पर इनके लिए काफ़ी हद तक ईजियर रहा ये टॉयलेट्स वगैरह बनाना, एक तरीके से गारंटी देना कि आपके घर में पानी आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक लेसन इन्होंने ये सीखा कि देखो आपको शॉर्ट टर्म सोल्यूशन के ऊपर कभी भी ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है लॉन्ग टर्म सोल्यूशन के ऊपर। आप छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट करके थोड़े टाइम के लिए चीज़ों को बदल सकते हो, लेकिन वापस से कुछ टाइम बाद वो चीज़ें वैसी हो जाएंगी। तो आपको लोगों के अंदर बिहेवियरल चेंज लाना पड़ेगा और वो आप ला सकते हो कम्युनिकेशन के थ्रू और इंजीनियरिंग सोल्यूशन के थ्रू। आपको लंबे समय के लिए लॉन्ग टर्म सोल्यूशन लेकर चलना पड़ता है। यहाँ पर इनका फोकस ये रखा गया। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि ज़्यादा से ज़्यादा जब लीडर्स एंगेज होंगे पीपल से, लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा जब लीडर्स बातचीत करेंगे तो उससे कम्युनिकेशन लेवल भी निकल कर आएगा, प्लस एक ट्रस्ट भी बनकर आएगा, प्लस उसके बाद यहाँ पर लोगों को चीज़ें अच्छे से थोड़ी सी समझ में भी आया करेंगी। उसके बाद यहाँ पर बात करी गई जो अर्बन मध्य प्रदेश वाला एरिया है उसको अभी यहाँ पर ओपन डेफिकेशन सर्टिफिकेट मिल चुका है और यहाँ पर दो अक्टूबर दो हज़ार सत्रह में इसको ये एक तरीके से सर्टिफिकेट मिला था। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया मध्य प्रदेश की हमारे पूरे देश में तीसरी रैंक आई है क्लीनलीनेस सर्वे के अंदर, जहाँ पर साफ सफाई सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। ये सर्वे हुआ था साल दो हज़ार बीस के अंदर। उसके बाद इंदौर की बात करें तो इंदौर भी एक एरिया वहीं पर देखने को मिल पाएगा। तो यहाँ पर भी ये एक सबसे ज़्यादा साफ़ सुथरा शहर देखने को मिला है, एक सबसे ज़्यादा साफ़ सुथरी कंट्री सॉरी ये शहर देखने को मिला है हमारी कंट्री के अंदर। और ये बताया गया क्लीनलीनेस सर्वे दो हज़ार सत्रह के अंदर। तो आप देख सकते हो कि मध्य प्रदेश ने टोटली काफ़ी अच्छा काम किया है, ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो चीफ मिनिस्टर बोल रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने बोला कि देखो मैंने इस चीज़ के रिगार्डिंग बहुत कुछ सीखा है और हम लोग एक ही गोल पर कर चल रहे हैं। सैनिटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट गांधी जी का statement sanitation is more important than independence, इसके ऊपर भी यहाँ पर पूरी तरह से फोकस रखा जा रहा है। तो यहाँ पर ऑब्वियस ही बात है एक पर्टिकुलर स्टेट के बारे में बात हो रही है, ज़्यादा यहाँ पर आपको इसके ऊपर फोकस करना नहीं है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर इस आर्टिकल में बात हो रही है पीएम पोषण स्कीम के बारे में। अब ये पीएम पोषण स्कीम को हाल ही में अप्रूव किया गया है। यहाँ पर अगेन हम लोग नोट्स की फॉर्म में टू द पॉइंट बातें करेंगे। यहाँ पर क्या है, आर्टिकल जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, issues related to children, health वगैरह के टॉपिक आते हैं, जहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। तो हाल ही में यूनियन कैबिनेट ने एक तरीके से अप्रूव कर दिया है प्राइम मिनिस्टर पोषण स्कीम को, या फिर पीएम पोषण भी आप इसको बोल सकते हो। होगा क्या, जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स हैं, उनको यहाँ पर गरम-गरम खाना प्रोवाइड किया जाएगा इस पूरे के पूरे स्कीम के अंदर। ठीक है, ये जो स्कीम है ये एक तरीके से मिड डे मील स्कीम को रिप्लेस कर देगी। आपको मालूम होगा हमारे पास एक मिड डे मील स्कीम है जिसमें फोकस रखा जाता है जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ पर बच्चों को क्लास लगभग वन से लेकर एट तक के जो बच्चे हैं उनको खाना मिले और एक न्यूट्रिशियस भरपूर खाना प्रोवाइड किया जाता है, उनको अच्छी कैलोरीज में यहाँ पर ये खाना प्रोवाइड करवाने का पूरी तरह से फोकस रखा जाता है। वो मिड डे मील स्कीम के अंदर है। कल हमने डिटेल में इस स्कीम के बारे में बात करी थी, नोट्स वगैरह मैंने टेलीग्राम पर शेयर कर दिए हैं। ओके, अब यहाँ पे बात करते हैं पीएम पोषण के बारे में। तो यहाँ पर ये जो स्कीम लॉन्च करी गई है इसको अप्रूव किया गया है, ये मिड डे मील स्कीम को रिप्लेस करेगा। साथ ही साथ ये जो स्कीम है इसका मेन फोकस ये रहने वाला है, लगभग 11.8 करोड़ स्टूडेंट्स जो कि एनरोल हैं क्लास वन से लेकर एट तक क्लास की में आपको देखने को मिलेगा। जो इतने स्टूडेंट्स हैं उनको एक तरीके से इस स्कीम का फ़ायदा मिलने वाला है। जो प्राइमरी बच्चे हैं वन से लेकर फाइव क्लास के, जो अपर प्राइमरी है सिक्स से लेकर एट क्लास तक के, यहाँ पर ये जो स्कूल चिल्ड्रंस हैं उनको ये फ़ायदा मिलेगा। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो ये खाना मिलेगा उनको, अच्छा खासा यहाँ पर न्यूट्रिशियस भरपूर खाना मिलने वाला है और 700 कैलोरीज तक यहाँ पर मिनिमम इनको ये मिल जाएगी। इसमें प्रोटीन भी काफ़ी हद तक मिलेगा ऐसा बोला गया। साथ ही साथ जो ये स्कीम है इसको लगभग जो बच्चे हैं उनके साथ साथ जो बाल वाटिका के अंदर बच्चे पढ़ते हैं, जो कि यहाँ पर गवर्नमेंटल एडेड प्राइमरी स्कूल्स देखने को मिलते हैं, उनके अंदर भी यहाँ पर बच्चों को ये खाना प्रोवाइड किया जाएगा। बाल वाटिका बेसिकली एक प्री स्कूल देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर शुरुआत हुई थी गवर्नमेंट स्कूल्स के तौर पर पिछले साल यहाँ पर देखने को मिला था। तो गवर्नमेंट यहाँ पर इसको चलाती है, आप कह सकते हो। तो इनके अंदर भी बच्चों को काफ़ी हद तक ये खाना वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं न्यूट्रिशनल गार्डन की, तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर इस स्कीम के अंदर फोकस किया है, न्यूट्रिशनल गार्डन्स को ये प्रमोट करेंगे स्कूल्स के अंदर। तो न्यूट्रिशनल गार्डन्स भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। गार्डन्स जो कि यहाँ पर जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, जो छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ये बच्चों को दे सकें, ऐसे गार्डन्स बनाए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोवाइड किया जाएगा बच्चों को। देखो बहुत सारे बच्चे जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के अंदर होते हैं, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर आप कह सकते हो पॉवर्टी वगैरह बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर आपको काफ़ी हद तक सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन मिलेगा। यहाँ पर भी आपको पोषण भरपूर काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो कि बच्चों के ओवरऑल डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी हद तक काम करने वाली हैं, ये हम लोग को देखने को मिलेगा। उसके बाद इसी स्कीम के अंदर तिथि भोजन कॉन्सेप्ट भी रखा गया है, यानी तिथि भोजन कॉन्सेप्ट का मतलब यह है, ये एक तरीके से कम्युनिटी पार्टिसिपेशन प्रोग्राम होगा। मान लो यहाँ पर एक तरीके से बच्चों को स्पेशल फूड प्रोवाइड किया जाएगा, कोई स्पेशल ओकेजन होगा, कोई स्पेशल ओकेजन हो गया, कोई जयंती हो गई, कोई त्यौहार हो गया, तो उन बेसिस पर यहाँ पर एक स्पेशल खाना मिला करेगा बच्चों को, ये भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। उसके बाद डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, यानी कि अकाउंट में डायरेक्टली पैसा यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, वो भी यहाँ पर इसके अंदर फोकस रखा गया। उसके बाद यहाँ पर न्यूट्रिशनल जो एक्सपर्ट होंगे वो भी अपॉइंट करे जाएंगे, यानी न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट जो है इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, हेल्थ का ध्यान रखेंगे, बॉडी मास इंडेक्स का ध्यान रखेंगे, उसके बेसिस पर यहाँ पर ये स्कीम अच्छे से चलाई जाने वाली है। उसके बाद यहाँ पर जो स्कीम है इसका पूरा का पूरा सोशल ऑडिट होगा, सब कुछ निचोड़ निकाला जाएगा, प्लस उसके बाद किस प्रकार से हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं उसके ऊपर फोकस रखा जाएगा। प्लस यहाँ पर फंड शेयरिंग को भी बोला गया, जो हमारी केंद्र सरकार है वो लगभग fifty four thousand six one crore रुपए यहाँ पर आप कह सकते हो शेयर करेगी फंड। उसके बाद मतलब फंड तो बहुत ज़्यादा शेयर किया जा रहा है, जो टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट वो लगभग 1.3 लाख करोड़ के आसपास आपको देखने को मिलेगा, जहां पर स्टेट और सेंटर मिलकर काम करने वाले हैं। इसके अंदर देखो, इसके अंदर दिक्कतें ही बहुत आने वाली हैं। दिक्कत क्या है, चैलेंजेस आपसे पूछे जा सकते हैं। आपने यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के मेंस पेपर देखे होंगे तो उसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि यहाँ पर ये स्कीम है, इस स्कीम के चैलेंजेस क्या है बताना है और सरकार क्या इनिशिएटिव उठा रही है। ऐसे क्वेश्चन बहुत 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 सारे पूछे गए हैं, ठीक है, कि स्कीम स्कीम के चैलेंजेस क्या हैं और यहाँ पर सरकार के क्या इनिशिएटिव हैं। तो यहाँ पर आपको मैंने स्कीम बताया, अब यहाँ पर इस स्कीम के चैलेंजेस बता रहा हूँ। जैसे चैलेंजेस क्या क्या हैं, देखो यहाँ पर आपको न्यूट्रिशनल टारगेट हिट करने में काफ़ी तक दिक्कत आएगी, क्योंकि जो ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट है साल 2020 वाली, यहाँ पर इंडिया जो है लगभग 88 कंट्रीज़ के अंदर आता है, जहाँ पर आप कह सकते हो लोगों के पास न्यूट्रिशनल एक तरीके से अच्छा सा स्टेटस है नहीं, लोगों को एक तरीके से पोषण भरपूर खाना मिल नहीं पाता है। तो हमारा टारगेट यह है कि 2025 तक हम लोग अपने इस टारगेट को अचीव कर सकें, लेकिन ये बहुत मुश्किल सा लग रहा है। दूसरा, आने मतलब हमारी कंट्री में आज के टाइम पर हंगर लेवल बहुत ज़्यादा है, भुखमरी बहुत ज़्यादा देखने को मिल पाएगी। इंडिया की रैंक हमने देखा ग्लोबल जो हंगर इंडेक्स था साल 2020 वाला, उसके अंदर 107 कंट्री में से 94 रैंक यहाँ पर देखने को मिली थी। तो मतलब कि हंगर लेवल के अंदर भी इंडिया का बहुत बुरा हाल आपको देखने को मिलेगा, तो ये एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। उसी के साथ मल न्यूट्रिशन वाली सिचुएशन बहुत ख़राब है, मतलब कि हमारे कंट्री में बच्चों के अंदर कुपोषण वाली चीज़ें बहुत देखने को मिलती हैं, उनके अंदर न्यूट्रिशन है ही नहीं एक तरीके से। तो यहाँ पर यह भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये कुछ चैलेंजेस हैं जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं टैकल किए जा सकते हैं इस स्कीम के माध्यम से। उसके साथ साथ बोला गया कि यहाँ पर आज के टाइम पर आ, मतलब कि गवर्नमेंट के द्वारा और ही बहुत सारे इनिशिएटिव चलाए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर इनिशिएटिव क्या क्या है, एनीमिया मुक्त अब भारत अभियान चलाया जाता है, लोगों को एक तरीके से बीमारी से बचाया जाए, उनको खाना प्रोवाइड किया जाए, उसके लिए यहाँ पर एक नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 है, उसके बाद प्रधानमंत्री वंदना योजना देखने को मिलेगा, पोषण अभियान देखने को मिलेगा। तो ये कुछ यहाँ पर इनिशिएटिव हैं जो कि सरकार ऑलरेडी काम कर रही है बच्चों को फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सके। ओके, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ये इस स्कीम के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। नाउ फिर बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे आज का लास्ट एडिटोरियल बात करता है मेकिंग मेकिंग पार्टीज कॉन्स्टिट्यूशनल। देखो बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज आपको देखने को मिलती हैं। पॉलिटिकल पार्टी बेसिकली यहाँ पर एक तरीके से ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ऑफ सिटीजन देखने को मिलता है। तो ये कुछ ग्रुप ऑफ सिटीजन्स होते हैं जिनका मेन कॉमन व्यूज़ होता है गवर्नेंस को लेकर, ये सब होता है। पॉलिटिकल पार्टी के बारे में सभी लोगों को मालूम होगा, ठीक है, क्या होती हैं। अब अगर हम बात करें, देखो बहुत सारी जगह पर आपको पॉलिटिकल पार्टीज तो देखने को मिलती है डेवलप्ड नेशंस के अंदर, जैसे यूके, यूएस हो गया, इन सब के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वहाँ पर इंटरनल डेमोक्रेसी आपको देखने को मिलेगी, हाई लेवल की इंटरनल डेमोक्रेसी देखने को मिलती है, लेकिन हमारे कंट्री के अंदर बिल्कुल भी नहीं। अगर हम बात करें भारत संविधान के अंदर, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भारत एक, अगर हम बात करें दुनिया भर में एक सबसे लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है। ये इसका अपने आप में फ़ायदा भी है और इसका क्रिटिसिज्म भी बहुत होता है कि भारतीय संविधान अपने आप में एक सबसे बड़ा संविधान है, ठीक है, सबसे बड़ा संविधान, सबसे लेंदीएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर बोला जाता है। और उसके बाद यहाँ पे बोला गया हर एक चीज़ को डिटेल में इलाबोरेट किया गया है, हर एक चीज़ को यहाँ पर बताया गया है। इवन यहाँ पर आपको कोऑपरेटिव सोसाइटी के रिगार्डिंग आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल पाएंगी। यहाँ पर जो right to form cooperative society है, ये एक हमारा फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज सी के अंदर। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें, अगर हमें पॉलिटिकल पार्टीज़ बनाने का राइट होता है, ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है हमारे संविधान के अंदर। Right to form political party ये हमारे संविधान के अंदर कहीं पर भी मेंशन नहीं है, इसको यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा, ये होना चाहिए था ऐसा ऑथर कह रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अगर हम बात करें जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है वो एक तरीके से सारी चीज़ों को ओवरलुक करती है। पॉलिटिकल पार्टी एक वाइटल प्लेयर है हमारे पूरे संविधान रेगुलेशन को लेकर। संविधान को रेगुलेट करने के पीछे पॉलिटिकल सिस्टम आपको पूरा का पूरा देखने को मिलेगा, लेकिन कहीं पर भी हमारे संविधान के अंदर पॉलिटिकल पार्टी के बारे में चर्चा नहीं हो रही है। ज़्यादातर जो पार्टीज़ हैं वो ओपनली कास्ट और रिलीजियस बेस्ड भी होती हैं। बहुत सारी जो पार्टीज़ होती हैं जहाँ पर चीज़ें छुपा के रखी जाती हैं। बहुत सारी जो पार्टीज़ आपको देखने को मिलेंगी, बहुत सारी पार्टीज़ के बारे में नाम भी दिया गया कि यहाँ पर एक ही लोग चलाते हुए आ रहे हैं। एग्जाम्पल दिया गया कांग्रेस पार्टी का, कांग्रेस पार्टी को गांधी फैमिली लगातार चलाती हुई आ रही है।
लेकिन फोकस यह है जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो कहीं ना कहीं एजेंट्स हैं डेमोक्रेसी के, ठीक है। यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि देखो एक बदलाव की बहुत बड़ी ज़रूरत है, ऐसा ऑथर बोल रहे हैं, और हाई टाइम यहाँ पर ज़रूरत यह है कि आपको पॉलिटिकल पार्टीज़ को कॉन्स्टिट्यूशनलाइज करना पड़ेगा कि आप लोग यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टी को फॉर्म कर सको और इंश्योर करना पड़ेगा इन पार्टी एक डेमोक्रेसी को आप लोग इंश्योर कर सकते हो और यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर एक ट्रांसपेरेंसी मेंटेन कर सकते हो। यानी कि अगर पॉलिटिकल, देखो पॉलिटिकल सिस्टम भी जो पॉलिटिक्स है अपने आप में यहाँ पर एक अच्छा वर्ड हुआ करता था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, जब जब से यहाँ पर करप्शन वगैरह ऐसी चीज़ें देखने को मिली तब से पॉलिटिक्स वर्ड भी अपने आप में एक बहुत बड़ा मतलब कि एक तरीके से नेगेटिव वे में देखने को मिल पाया है। तो ये चीज़ें यहाँ पर ऑथर के द्वारा मेंशन करी गई हैं। तो पॉलिटिकल पार्टीज़ को आप लोग यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल बना सकते हो, ऐसा यहाँ पर ऑथर का कहना है। ओके, तो गाइज आई होप आपको ये आर्टिकल भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर कुछ ऐसी सच इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं थी जो कि हम लोग डिस्कस करें। नाउ यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे वो हमने डिटेल में देख लिए हैं। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।